के बीच विवाद सामने आया है। ग्वालियर से बड़ी खबर आपको बता दें, दो गुटों के बीच विवाद हुआ है। विधायक सतीश सिकरवार ने दिलेरी दिखाई और विवाद में फायरिंग के बीच पिस्टल छीनी है और विधायक सतीश सिकरवार ने युवक की जान बचाई। चैंबर ऑफ कॉमर्स के सामने दो गुटों में विवाद हो रहा था। इंदरगंज थाना क्षेत्र का यह पूरा मामला है। ग्वालियर पूर्व से विधायक हैं सतीश सिकरवार। एक बहुत बड़ी घटना यहां पर हो सकती थी अगर विधायक महोदय नहीं पहुंचते। आपको बता दें, सरेआम यहां पर गुंडागर्दी हो रही थी, फायरिंग हो रही थी। छात्रों के दो गुट आपस में भिड़ गए थे और इंदरगंज थाना क्षेत्र का यह पूरा मामला है। जब छात्रों के दो गुट आपस में भिड़े, इसी दौरान फायरिंग हुई और उसी दौरान आपको बता दें विधायक सतीश सिकरवार यहां से गुजर रहे थे, जिन्होंने देखा कि यहां पर गहमा गहमी का माहौल है और रुककर पिस्टल छीनी। और इस वक्त हम सीधा रुख करेंगे ग्वालियर का। हमारे सहयोगी जावेद खान हमारे साथ जुड़ चुके हैं। जावेद, कहीं ना कहीं बहुत ताज्जुब ये तस्वीरें कराती हैं, क्योंकि सरे रहा अब जो नवयुवक हैं उनके बीच में हथियार आ चुके हैं, फायरिंग हो रही है। और इससे ज्यादा आश्चर्य इस बात का कि जहां पर यह पूरी घटना हुई वो थाने से महज 100 मीटर की दूरी का क्षेत्र था। अगर विधायक समय पर नहीं पहुंचते तो हो सकता है बहुत बड़ी घटना हो जाती। आखिर ये पूरा विवाद क्या था और इस पूरे विवाद के बीच विधायक की एंट्री कैसे हुई यहां पर?
जी बिल्कुल, आपको बताना चाहेंगे इस घटनाक्रम के पहले की बात है कि ये ग्वालियर का जो एक एमएलबी कॉलेज है उसमें दो छात्रों के गुटों के बीच में विवाद हुआ था एक दिन पहले और उसमें छात्रों के साथ खूनी संघर्ष भी हुआ था। उसके बाद एक छात्र उसमें घायल है और वो अस्पताल में हॉस्पिटलाइज भी है। कल उसका पेपर है और उसके बाद अभी अस्पताल में वो किस स्थिति में वो जाएगा, अभी इसके लिए उसके जो पेरेंट्स हैं वो इस बात की चिंता जाहिर कर रहे हैं कि आखिर जो छात्रों के बीच में गुट में लड़ाई हुई थी और जो एमएलबी कॉलेज की घटना बताई जा रही है उसका ही ये दुष्परिणाम था कि जो आगे का जो घटनाक्रम हुआ है वो उसी की बदला लेने की नीयत से किया गया था। ये जो दूसरा घटनाक्रम है कल जो शाम को हुआ है उसमें चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सामने वो ये घटनाक्रम हुआ था और इसमें दो छात्रों के गुट आपस में भिड़ गए थे, जिसको लेकर विवाद हो रहा था, गोलीबारी चल रही थी और एक कार में फायर भी हुआ जिसमें उसके निशान देखे गए थे मौके पर। और खास बात यह है कि ये सब घटनाक्रम जहां हो रहा था, गोलीबारी फायरिंग हो रही थी, वहां से इंदरगंज थाना जो पास का है करीब डेढ़ सौ से दो सौ मीटर की दूरी पर है, लेकिन वहां पुलिस का कोई व्यक्ति या कर्मचारी नहीं था। लेकिन साथ में मौके पर जो इसमें चैम्बर ऑफ कॉमर्स है वहाँ एक उठावनी का कार्यक्रम चल रहा था। जो क्षेत्रीय विधायक हैं स्थानीय ग्वालियरपुर के सतीश सिकरवार जी, वो वहाँ मौजूद थे। जब उन्होंने फायरिंग की आवाज सुनी तो उसके बाद वो मौके पर पहुंचे और जो एकदम जो गोलीबारी फायरिंग की सिचुएशन थी, लड़ाई झगड़े की नौबत बनी हुई थी, उसी बीच में वे बीच बचाव के लिए पहुंचे और जो युवक फायर कर रहा था उसके हाथ में कट्टा था, रिवॉल्वर थी, उसको उन्होंने अपने हाथ से छीना और दो, दोनों पक्षों को एक दूसरे से तितर बितर करने की कोशिश की।
हमारे साथ में विधायक सतीश सिकरवार जी खुद मौजूद हैं, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि जब आप मौके पर पहुंचे तो आपने क्या देखा और क्या किस तरह की सिचुएशन थी वहां।
मैं उठावनी के कार्यक्रम में चैम्बर ऑफ कॉमर्स में गया था। मैंने अंदर से आवाज़ सुनी कि गोलियां दोनों दो गोलियां चल रही हैं, दो तीन गोलियों की आवाज़ मैंने सुनी तो मैं निकल के बाहर आया। मैंने देखा कि दो गुट आपस में झगड़ रहे हैं, दोनों तरफ मार पिटाई हो रही है, लात घूंसे चल रहे हैं, कट्टों से और रिवाल्वर से फायरिंग हो रही है। एक युवक नीचे पड़ा था, उसको कुछ लोग पीट रहे थे, कट्टा ताने हुए थे। उसी बीच में मैंने जाके और लोग तमाशा भी वहाँ खड़े हुए थे, तमाशा देख रहे थे, लेकिन कोई हिम्मत नहीं जुटा पा रहा था कि उसको बचाए। मैं तभी तत्काल गया, मैंने उसका कट्टा पकड़ा और छीना छीना झटकी होने लगी तो सब लोग फिर पब्लिक के जो लोग थे वो मेरे साथ हो गए और हमने सबको उनको पकड़ा और तितर मार पिटाई जो चल रही इसको तितर किया, कट्टा छीना उनका। तब तक उसी बीच पुलिस का आना हुआ, क्योंकि पुलिस को मैं पहले ही फ़ोन कर चुका था, तो तत्काल पुलिस भी आ गई और उसके बीच हमने उनको पकड़ के गिरफ्तार कराया और कट्टा भी छीन के उनको सुपर्द किया। लेकिन अगर समय पर हम लोग नहीं निकलता, मैं नहीं निकलता और तो निश्चित रूप से अप्रिय घटना घट सकती। लगातार दो दिन से जो लड़ाई चल रही थी उसी का परिणाम मुझे बाद में पेपर के माध्यम से, चैनलों के माध्यम से पता लगा कि जी जो घटना कल की घटना थी, जी परसों की घटना से जुड़े हुए इसके तार हैं। परसों भी एमएलयू कॉलेज में कोई घटना हुई, दो छात्रों के गुट लड़े, उसमें खूनी संघर्ष हुआ, उसका दुष्परिणाम जो हुआ कल पुनः उस घटना की पुनरावृत्ति, दोनों गुट आमने सामने हुए, दोनों गुटों में गोलीबारी हुई और मेरा उस समय मौके पर जाना हुआ और तत्काल अपन ने कार्रवाई की और हमने हिम्मत जुटाई। हालांकि मेरे परिवार के लोग, मेरे घर के लोग भी तमाम मेरे शुभचिंतक कह रहे थे कि आपको ऐसे गोलीबारी के बीच में नहीं जाना चाहिए, लेकिन हमने कहा कि समाज में इस प्रकार की घटनाएं घटेंगी और हम लोग इस घटनाओं से मुंह मोड़ेंगे तो कैसे लोगों की जान बचेगी और अपराधियों के हौसले बुलंद होंगे। इसलिए समय पर लोगों को जहाँ भी प्रत्यादर्शी हैं उनको मौके का पर जाकर और ऐसी घटनाओं का प्रतिरोध करना चाहिए। मैं तो यही सबसे कहना चाहता हूँ।
विधायक सतीश सिकरवार जी खुद बता रहे हैं कि जो एक कानून व्यवस्था का मसला भी है ये, और ये केवल ग्वालियर पूर्व विधानसभा नहीं पूरे शहर की स्थिति है। इस समय अपराधियों के जो हौसले हैं बहुत बुलंद है और इसको लेकर अगर जैसे जनप्रतिनिधि ऐसे बहादुरी दिखा रहे हैं, और इस समय मैं देखना चाहूँगा कि आप ये देख सकते हैं इनके ऑफिस में यहाँ पर विधायक जी का स्वागत करने के लिए बहुत लोग आए हुए हैं और इस उनकी बहादुरी के चर्चे और प्रशंसा भी हो रही है। और बताया जा रहा है कि अगर कोई भी हर व्यक्ति अपनी जिम्मेदारी समझे, चाहे वो जनप्रतिनिधि हो या आम व्यक्ति हो, अगर इस तरह के घटनाक्रम हो रहे हैं, अगर बीच बचाव की कोशिश की जाती है तो इस हादसे को टाला भी जा सकता था।
जी
तो इस तरह के कई
जावेद, बिल्कुल टाला जा सकता था। और एक सवाल यहाँ पर यह भी उठता है कि जो युवक है उनकी उम्र बहुत कम है, अभी कॉलेज के छात्र हैं, ऐसे में कट्टा उनके पास कहां से आया? क्या इनका कुछ और पहले भी आपराधिक बैकग्राउंड रहा है जिसके बावजूद कॉलेज ने इनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया? क्या इस तरह की कोई जानकारी सामने आई अभी तक?
ये चूंकि इसमें देर रात इस पूरे घटनाक्रम में कल एफआईआर इंदरगंज थाने में हुई है और पुलिस इस बात की तस्दीक कर रही है कि आखिर जो छात्र हैं उनका कोई आपराधिक बैकग्राउंड तो नहीं है, उनके ऊपर कोई मामले और पहले से दर्ज तो नहीं है, लेकिन तलाशा जा रहा है। लेकिन छात्रों में इस तरह की घटना हो रही है, उसके उनका लगता है कि कहीं ना कहीं वो आपराधिक प्रवृत्ति के तो हैं। कुछ में कुछ तो उसमें कॉलेज के छात्र हैं, कुछ बाहर के आउटसाइडर भी होने की पुलिस ने आशंका जताई है। हमारे साथ विधायक जी उनसे पूछने के कि अगर ये, ये आपको लगता है कि ये कोई आपराधिक प्रवृत्ति के लोग थे या उनके ऊपर पहले से कोई बैकग्राउंड था, पुलिस ने आपको कोई फीडबैक दिया है?
नहीं, पुलिस से मेरी अभी ज़्यादा चर्चा नहीं हुई, लेकिन मैं, मैं, मेरे को लगता है जिस प्रकार से वो फायरिंग हो रही थी, जिस प्रकार से वो गोलियां चला रहे थे, इससे लगता है कि पहले से इस प्रवृत्ति के रहे होंगे, क्योंकि एकदम अचानक कोई नया आदमी एकदम गोलीबारी लेके कट्टा लेके तो नहीं चलेगा। और वो पूरी तैयारी से आए थे। मेरे को बाद में पता लगा वो कल की घटना के बाद तैयारी, दोनों गुट तैयारी से थे, दोनों एक दूसरे के खून के प्यासे थे और एक दूसरे पे गोलियां बरसा रहे थे। राहगीरों की गाड़ियां थी, उनमें भी गोलियां लगी हैं, कार में गोलियों के निशान देखे गए हैं और लोग वहाँ अफरा तफरी मच गई, एकदम लोग भगदड़ मच गई। बीच बाजार है, बड़ा बड़ा बाजार है, उसी बीच में उठावनी का कार्यक्रम था, कई लोग आए थे और उसमें बहुत अफरा तफरी मची। उसी बीच में मैंने देखा कि लोग पिट रहे हैं, पीट रहे हैं, एक दूसरे पे हमला कर रहे हैं, गोलियां चला रहे हैं। तो मैंने इसने सोचा कि लोगों की जान जा सकती है, कोई मर सकता है, तो मैं तत्काल पहुंचा, मैंने देखा।
हम्म।
लेकिन इससे घटना से ये निश्चित रूप से सिद्ध होता है कि वो पहले से ही प्री प्लान थे और पूरी तैयारी के साथ आए।
बिल्कुल, फिलहाल जब जावेद इस पूरे मामले की जांच होगी तब और भी तथ्य सामने आएंगे और निश्चित तौर पर विधायक ने बहुत दिलेरी यहां पर दिखाई, वरना कोई बड़ी घटना यहां पर हो सकती थी, फायरिंग में किसी को चोट भी लग सकती थी। बहुत शुक्रिया जावेद आपका हमसे जुड़ने के लिए, विधायक महोदय का भी बहुत शुक्रिया अपनी बात रखने के लिए।